हेलो एवरीवन, नमस्कार। आज के इस वीडियो में इसबगोल के बारे में समझेंगे। इसबगोल क्यों लेना चाहिए, इसके फ़ायदे क्या होते हैं, कब लेना चाहिए, कैसे लेनी चाहिए, कितनी मात्रा लेनी चाहिए, इसके नुकसान क्या हैं, इसके फ़ायदे क्या हैं। बहुत ही छोटा वीडियो है, इंटरेस्टिंग वीडियो है। अगर आप सभी इसबगोल लेते हैं या आप लेना चाहते हैं या बच्चों को देना चाहते हैं तो बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स इस वीडियो में आप सभी के साथ में शेयर करूँगा। इसबगोल इंग्लिश में इसे psyllium husk के नाम से जानते हैं। ये मार्केट में बहुत ही ब्रॉड तरीके से आपको मिल जाता है, दुनिया भर में आपको बहुत ही कॉमन नाम से इसबगोल के नाम से आपको मिल जाता है। इसमें पाँच ग्राम इसबगोल में चार ग्राम फाइबर की मात्रा मिल जाती है। अब आप बात समझ रहे हैं कि पाँच ग्राम में चार ग्राम केवल और केवल फाइबर की मात्रा है, जो कि इनसॉल्युबल होता है। अब ये जो फाइबर है ये आपके डाइजेस्टिव सिस्टम में जाएगा तो आप सोच नहीं सकते हैं कि क्या करने वाला है। अब अगर मान के चलिए इसके अंदर पाँच ग्राम में चार ग्राम फाइबर है तो बाकी एक ग्राम में क्या है? इसके अंदर थोड़ा बहुत कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है, इसके अंदर प्रोटीन बिल्कुल नहीं होता, इसके अंदर फैट बिल्कुल भी नहीं होता है। दूसरा, इसके अंदर बीस कैलोरीज मिल जाती है और कम कम मात्रा में कुछ और भी चीज़ें इसके अंदर हमें थोड़ी बहुत देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं कि इसे benefits क्या होता है, इसे लेने से क्या हमें फ़ायदा होता है। अगर किसी मरीज को पाइल्स है और ब्लीडिंग हो रही है और उसको कब्जियत की समस्या है तो बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अगर किसी मरीज को ब्लीडिंग नहीं हो रही, खून नहीं निकल रहा और पाइल्स है उसको और कब्जियत की शिकायत है, तब भी बहुत ज़्यादा उपयोगी है। अगर किसी को पाइल्स नहीं है, केवल और केवल कब्जियत रहती है तो बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। यानी कहने का सीधा मतलब ये है कि ये कब्ज के लिए स्पेशली बहुत ही ज़्यादा उपयोगी होता है। अगर किसी को लंबे समय से कब्जियत रहता है, अगर किसी को लंबे समय से कॉन्स्टिपेशन कब्ज की शिकायत होती है, तो ये मेडिसिन जो है, ये जो पाउडर है, ये बहुत ही ज़्यादा यूज होता है। ये मार्केट में आपको पाउडर फॉर्म, जैसे जो पंसारी की दुकान होती है, आप उनके पास जाएंगे तो आप बोलेंगे कि इसबगोल की पाउडर दे दीजिएगा, या फिर आप बोलेंगे psyllium husk का पाउडर दे दीजिएगा, तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाता है। और आपको मार्केट में अदर अदर ब्रांड से अलग अलग कंपनियां भी आजकल पैकेजिंग के द्वारा बनाने लगी है। अब इसके और क्या फ़ायदे होते हैं, ये हमारे हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है, ये हमारे वज़न को कम करता है, ये हमारे बीपी को कंट्रोल करता है और किसी को अगर डायबिटीज़ है तो डायबिटीज़ में भी बहुत ज़्यादा उपयोग होता है। तीन चार benefits बहुत बड़े हैं। सबसे पहला क्या था कि कब्जियत अगर किसी मरीज को है तो कब्ज के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। दूसरा, कब्ज के अलावा ये उपयोगी होता है आपके हार्ट के लिए, हार्ट इससे हेल्दी रहता है, हार्ट की कोई बीमारियां नहीं होती और स्पेशली हार्ट को स्वस्थ रखने में बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। इसके अलावा जो हमारी डायबिटीज़ का कोई पेशेंट है, अगर डायबिटीज़ किसी मरीज़ को है तो उसको Normal रखता है, कंट्रोल करने की कोशिश करता है।
ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया कि हार्ट के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, तो ये अगर किसी का हाई ब्लड प्रेशर है तो उसमें भी उपयोग कर सकते हैं, उसके लिए भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, ब्लड प्रेशर को कम करता है। इस तरह से इसके उपयोग होते हैं। अगर किसी की उम्र 50-60 साल से ऊपर है, ऊपर निकलते जा रहे हैं, वो हम एज हमारी एडवांस होते चली जा रही है, तो ऐसी सिचुएशन में हमारे शरीर के सिस्टम क्या होते हैं, धीरे धीरे काम करना कम कर देते हैं। ऐसे ही आंतें जो होती हैं, जब हम हमारी उम्र बढ़ती चली जाती है तो आंतें हमारी काम क्या धीरे धीरे कम करना स्टार्ट कर देती हैं, मूवमेंट कम होने लगते हैं, जिसकी वजह से हमें कॉन्स्टिपेशन, कब्जियत की शिकायत होती रहती है और पानी एब्जॉर्ब होता रहता है। पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा और उसकी वजह से कब्जियत हमें देखने को मिल सकती है। दूसरा, हम डाइटरी फाइबर्स कम लेते हैं। आपने देखा होगा कि बहुत ही ऐसे, बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स होते हैं जो डाइटरी फाइबर्स बहुत कम लेते हैं, यानी खाने इनटेक जो हम कर रहे हैं वो फाइबर लेस डाइट होती है। तो फाइबर की मात्रा आपको लेनी होगी, ड्राई फ्रूट्स वगैरह हैं, छिलके वाली चीज़ें खाइएगा, जिससे कि आपको डाइट है उसके अंदर आपको फाइबर्स की मात्रा, डाइटरी फाइबर्स की मात्रा मिल सके। कैसे लेना चाहिए और कब लेना चाहिए? देखिए, या तो आप लंच से 20 मिनट पहले लें और उसको डिनर के बाद में फिर 20 मिनट बाद ले सकते हैं, तो दिन में दो बार ले सकते हैं। एक चम्मच आपको केवल लेनी रहती है, एक चम्मच आपको दिन में दो बार ले सकते हैं, सुबह एंड शाम को आप इसे ले सकते हैं। बहुत ही फ़ायदे हैं, बहुत अच्छे benefits हैं। कई बार इसे दस्त के मरीजों में भी उपयोग किया जाता है। बेसिकली आपने सुना होगा कि ये दस्त लगाता है, लेकिन ये कई बार एंटी डायरिया में भी इसको यूज किया जाता है, एंटी डायरियल के रूप में भी इसका यूज कई बार किया जाता है, लेकिन आपको नहीं लेना है, आप बिल्कुल इस चीज़ को भूल जाएं। एक जानकारी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, एक चम्मच आप इसे ले सकते हैं। दूसरा, आप कैसे ले सकते हैं, खाने का तरीका क्या है। देखिए, कई लोग होते हैं वो डायरेक्टली इसे एक चम्मच जो है डायरेक्ट खा गए, तो उससे क्या फना लगने के चांसेस ज़्यादा रहते हैं। तो इससे आप कीजिएगा कि इसे पानी में घोल लीजिएगा एक चम्मच को और आप उस पानी को पी जाइए। इस तरीके से आप ले सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि ये जो इसबगोल की भूसी है या इसबगोल का पाउडर है या psyllium हस्क है, उसके बारे में आप सभी को पूरी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें। और बात करें प्रेगनेंसी वाले केसेस में, तो प्रेगनेंसी केसेस वाले में आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा। ऐसी महिलाएं नहीं लें जिनको तीन महीने का या चार महीने की प्रेगनेंसी है, उसमें आपको थोड़ा अवॉइड करना चाहिए। बाकी अपने डॉक्टर से ज़रूर एक बार कंसल्ट करना चाहिए कि हम प्रेग्नेंट हैं तो हमें ये isabgol ki bhusi लेनी चाहिए, क्योंकि वो सिचुएशन डिपेंड करता है कि आपको सिचुएशन क्या है, कितने क्या प्रॉब्लम है, क्या नहीं है, राइट। I hope कि वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। नमस्कार, thanks for watching, have a nice day, जय हिंद।